दोस्तों, इस पूरी दुनिया में 7 नए अजूबे हैं जो 2007 में चुने गए थे। नए अजूबों से पहले दुनिया के 7 अजूबे सबसे पहले लगभग 2200 साल पहले आए थे। प्राचीन विश्व में सबसे पहले 7 अजूबों का विचार हेरोडोटस और कल्लिमचुस नाम के ग्रीक लेखकों को आया था। तो चलिए आज हम जानेंगे दुनिया के 7 अजूबे कौन से हैं।
भारत की सबसे अनमोल धरोहर ताजमहल भी दुनिया के 7 अजूबों में से एक है। अपनी खूबसूरत कलाकारी आकृति की वजह से इसे अजूबा बोला गया था। ताजमहल का निर्माण 1632 में शाहजहां द्वारा करवाया गया था। यह एक प्यार की निशानी है जिसे शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद बनवाया था। सफेद संगमरमर का बना यह मकबरा पूरी तरह से सफेद है, जिसके चारों ओर बगीचा है एवं सामने पानी की बारी है। ताजमहल भारत के आगरा शहर में स्थित है। ताजमहल का असली नाम रोजा ए मुनव्वर है। रोजा ए मुनव्वर का मतलब जगमगाता हुआ मकबरा होता है। इस जैसे सुंदर कलाकृति दुनिया में और कहीं देखने को नहीं मिलेगी। इसकी ऊंचाई 243 फीट है। इसे 15 साल का समय लगा था। ताजमहल में कुल 7 मंजिल है। ताजमहल दिन में 3 बार अपना रंग बदलता है। ताजमहल सुबह गुलाबी, शाम को दूधिया सफेद और चांद की रोशनी में सुनहरा दिखाई देता है। और इसे बनाने के बाद राजा ने निर्माण से जुड़े सभी मजदूरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि वे ऐसा कुछ दूसरा न बना सके। भारत में मुगलों ने लंबे समय तक शासन किया था। इस दौरान उन्होंने बहुत सी शिल्पकारी कलाकृति बनवाई थी जो आज तक भारत में मौजूद है। ताजमहल की सुंदरता को देखने के लिए देश दुनिया से लोग दूर दूर से आते हैं। चिचेन इत्जा मैक्सिको में बसा बहुत पुराना मायन मंदिर है। इसका निर्माण 600 एडी में हुआ था। चिचेन इत्जा मैक्सिको का सबसे बड़ा शहर है। यहाँ की जनसंख्या भी अधिक है। मैक्सिको में चिचेन इत्जा सबसे पुराना पुरातात्विक स्थलों में से एक है, जहां हर साल 1.4 मिलियन पर्यटक घूमने आते हैं। चिचेन मैक्सिको में युकातन राज्य में स्थित है। चिचेन इत्जा का माया मंदिर 5 किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी ऊंचाई 79 फीट है, जो पत्थरों से पिरामिड की आकृति का बना है। इस मंदिर में ऊपर जाने के लिए चारों दिशाओं से सीढ़ियां बनी हैं। टोटल 365 सीढ़ियां हैं। हर दिशा से 91 सीढ़ियां हैं। ऐसा कहा जाता है कि हर एक सीढ़ी एक दिन का प्रतीक है। ऊपर 365 दिन के लिए एक बड़ा चबूतरा बना हुआ है। यह ब्राजील के रियो डी जनेरियो में स्थित है। यीशु मसीह की 28 मीटर लगभग 130 फीट ऊंची और 28 मीटर चौड़ी यह प्रतिमा दुनिया के अजूबों में से एक है। इससे ऊंची कोई भी प्रतिमा आज तक नहीं बनी है। इस मूर्ति का निर्माण 1922 में शुरू हुआ था, जो 12 अक्टूबर 1931 को इस जगह पर स्थापित किया गया था।
यह मूर्ति कंक्रीट और पत्थर की बनी है, जिसे ब्राजील से सिल्वा कोस्टा ने डिजाइन किया था एवं फ्रेंच के महान मूर्तिकार लेंदोव्स्की से इसे बना के तैयार किया था। इसका वजन 600 टन के लगभग है। ये रियो शहर के 700 मीटर ऊंची कोरकोवाडो की पहाड़ी पर स्थित है। दुनिया भर में ईसाई धर्म का यह बहुत बड़ा प्रतीक है। चीन की इस विशाल दीवार के बारे में कौन नहीं जानता। यह दीवार कई हिस्सों में वहां के शासकों द्वारा अपने राज्य की रक्षा के लिए बनाई गई थी, जिसे धीरे धीरे जोड़ दिया गया। इसका निर्माण 7वीं शताब्दी से 16वीं शताब्दी तक हुआ था। यह महान कलाकृति इतनी मजबूत और विशाल है कि इसे ग्रेट वॉल ऑफ चाइना कहा गया। इस चीन की दीवार की विशालता को वैज्ञानिक ने अंतरिक्ष से भी देखा है। इस मानव निर्मित कलाकृति वहां से भी दिखाई पड़ती है। इसका निर्माण मिट्टी, पत्थर, ईंट, लकड़ी और दूसरे मटेरियल को मिलाकर हुआ है। चीन की दीवार लगभग 6400 किलोमीटर तक फैली है और यह 35 फीट ऊंची है। यह दीवार किले के समान बनी है। इसकी चौड़ाई इतनी है कि इसमें 10 से 15 लोग आराम से चल सकते हैं। साउथ जॉर्डन के पेट्रा की कलाकृति 7 अजूबों में शामिल है। इस शहर में चट्टानों को काटकर वास्तुकला का निर्माण हुआ है। साथ ही यहाँ पानी की नालीनुमा प्रणाली है। यही वजह है ये शहर बहुत फेमस है। इस शहर को रोज सिटी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ को पत्थर काटकर कलाकृति बनी है, वो सब लाल रंग की है। इसका निर्माण 312 बीसी के लगभग हुआ था। ये जॉर्डन का मुख्य आकर्षण है, जहां हर साल बहुत से पर्यटक जाते हैं। यहाँ ऊंचे ऊंचे मंदिर हैं जो आकर्षण का केंद्र है। इसके अलावा तालाब, नहरें भी हैं जो बहुत सुनियोजित तरीके से बनाई गई है। रोम के इटली में बसा यह एक विशाल स्टेडियम है। यह रोम का मुख्य आकर्षण है। इसका निर्माण 72 एडी में शुरू हुआ था, जो 80 एडी में पूरा हुआ था। ओवल शेप की यह विशाल आकृति कंक्रीट और रेत से बनाई गई थी। इतनी पुरानी यह वास्तुकला आज भी दुनिया के 7 अजूबों में अपनी जगह बनाए हुए है। प्राकृतिक आपदा और भूकंप से इसे थोड़ा बहुत नुकसान हुआ, लेकिन आज भी इसकी विशालता वैसे ही है। यहाँ 50,000 से 80,000 लोग बैठ सकते हैं। यहाँ जानवरों की लड़ाई, खेलकूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं। यह 24,000 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। इस जैसी आकृति को बनाने की कोशिश कई इंजीनियरों द्वारा की गई, लेकिन यह एक तरह की पहेली है जिसे आज तक कोई सुलझा पाया है।
दक्षिण अमेरिका के पेरू में स्थित माचू पिच्चू एक ऊंची चोटी पर स्थित शहर हुआ करता था। समुद्र तल से 2430 मीटर ऊपर 15वीं शताब्दी में इसमें इनकी सभ्यता रहती थी। पुरातत्वविदों का मानना है कि माचू पिच्चू का निर्माण राजा पचाकुत्ती ने 1400 के आसपास करवाया था। यहाँ उनके शासक रहा करते थे। उस समय वहां इंका जाति रहती थी। धीरे धीरे यह सभ्यता नष्ट हो गई थी, लेकिन 1911 में अमेरिका के इतिहासकार हीरम बिंघम ने इसकी खोज की। 1983 में यूनेस्को ने इसे विश्व की धरोहर घोषित किया। यहाँ इंका सभ्यता की कलाकृति को आज भी देखा जा सकता है। बहुत से वहां ऐसी चीजें अभी मौजूद है जो उनके द्वारा बनाई गई थी। माचू पिच्चू पर्यटकों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है। इसे देखने कई लोग जाते हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। साथ में अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दे, ताकि आपको ऐसी नॉलेज भरी वीडियो देखने को मिलते रहें।